Hello Dosto, मैं राहुल और मेरे पास है Redmi 10 और आज के शुरू में इसके Features के बारे में बात करेंगे। इस फोन में जहां हमें आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉइड 11 देखने को मिलता है, साथ साथ इनका खुद का कस्टम स्किन देखने को मिलता है जो कि है M I U I version 3.0.4 और इसमें जो है रियली में काफ़ी सारे फीचर हैं। तो ये वीडियो आप स्टिल एंड तक देख लिया, जिससे आपको पता जाएगा इस फोन में क्या-क्या फीचर है, जिससे आप इस फोन को जो है बड़े आराम से इस्तेमाल कर पाएगा और इसके Features के मजे उठा पाएगा। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बता दूं, चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इस तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूं। और अगर वीडियो पसंद आता है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर देगा, नहीं पसंद आता है तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। तो फटाफट से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time. So let's go. So भाई शुरुआत करते हैं सबसे पहले फीचर से। तो इस फोन में आपको काफी सारे स्पेशल फीचर्स देखने को मिलते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स में, उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर जो है आपको स्पेशल फीचर्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। इस पे आएगा तो यहाँ पर आपको टोटल चार स्पेशल फीचर देखने को मिलता है। सबसे पहला गेमिंग टर्बो। जो लोग गेम खेलते हैं वो इसके बारे में काफ़ी अच्छे तरीके से जानते हैं। बेसिकली आपको यहाँ पर जो है गेम को ऐड करना होता है, जैसे कि मैंने बीजीएमआई को ऐड कर लिया, उसके बाद आपको यहाँ पर जो सेटिंग्स दिख रहा है इस पे आकर जो है गेमिंग टर्बो को एनेबल करना पड़ता है। जैसे आप इसको एनेबल कीजिएगा, उसके बाद आप जो है गेम को ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपका जो गेमिंग टर्बो है वो इनेबल हो जाता है। यहाँ पर आपको जो है एक व्हाइट लाइन देखने को मिल रहा होगा, आप इसको स्लाइड कीजिएगा। जैसे ही आप इसको स्लाइड करते हैं तो यहाँ पर आपको जो है काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सबसे पहले यहाँ पर जो है floating window का ऑप्शन देखने को मिलता है। जो भी आप यहाँ पर जो है चैट वगैरह करना चाहते हैं यहाँ पर floating window हो जाएगा। अगर यहाँ पर चैट करते करते आप गेम खेलना चाहते हैं तो सिंपल है, आपको यहाँ पर जो है इसको छोटा कर देना है, उसके बाद आप आराम से गेम खेलिए। अगर आपको यहाँ पर जो है इसको एग्जिट करना है तो उसके लिए आपको पहले जो है इसको फुल स्क्रीन करना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पर रिसेंट टैब को टैप करके फिर से गेम में आना पड़ेगा और उसके बाद जाके बेसिकली एग्जिट होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि ऊपर की तरफ आपको सीपीयू, जीपीयू और साथ ही साथ एफपीएस मीटर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर clear memory, DND, do not disturb, screenshot, screen record, WiFi, cast, turn off screen का ऑप्शन, ब्राइटनेस का, सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। नीचे काफी इंटरेस्टिंग दो ऑप्शन देखने को मिलता है। टाइमर, जहाँ पर बेसिकली आप गेम जो है ज़्यादा खेलते हैं तो टाइमर लगा सकते हैं। दूसरा यहाँ पर जो है वॉइस चेंज का ऑप्शन देखने को मिलता है। गेम के दौरान आप चाहें तो वॉइस चेंज कर सकते हैं, girl, women, cartoon, robot man का वॉइस आप यहाँ पर जो है लगा सकते हैं। तो ये जो गेमिंग टर्बो का फीचर है ये काफ़ी बढ़िया फीचर है, तो आप चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं गेमिंग के दौरान। नेक्स्ट ऑप्शन की बात करें वह है वीडियो टूल बॉक्स। ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। बेसिकली यहाँ पर फीचर है, आपको यहाँ पर क्या करना है, मैनेज, इसको एनेबल करना है, मैनेज वीडियो ऐप पे आना है और जो भी वीडियो एप्लीकेशन ऐप है उनको आप यहाँ पर अलाउ दे दीजिए। फॉर एग्जांपल यूट्यूब, क्या होता है ना, आप अगर यूट्यूब पे जो है कोई भी सॉन्ग्स वगैरह सुनना चाहते हैं, आपको वीडियो नहीं देखना है, सिर्फ सॉन्ग सुनना है, फिर भी आपका स्क्रीन ऑन रहता है, बैटरी ड्रेन होता है, साथ साथ यहाँ पर जो है सॉन्ग्स भी बजता है, तो यहाँ पर जो आप स्क्रीन ऑफ करके जो है यूट्यूब पे वीडियो चला पाएंगे। कैसे, मैं दिखाता हूँ। यूट्यूब ओपन करते हैं। यूट्यूब ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं कोई भी एक वीडियो प्ले कर लेता हूँ। मैं यहाँ पर जो है खुद का वीडियो प्ले करता हूँ। बेसिकली मेरा जो है खुद का चैनल है राहुल जायसवाल ब्लॉग के नाम से, तो यहाँ पर जो है आप मेरे चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिएगा। काफ़ी मेहनत करता हूँ इस चैनल में भी। यहाँ पर क्या करता हूँ, मैं एक वीडियो प्ले कर लेता हूँ। वीडियो प्ले करने के बाद अब यहाँ पर क्या करना है, आपको साइड से जो है एक धारी देखने को मिल रहा होगा। मैं जैसे ही इसको स्लाइड करता हूँ तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आ जाता है, जैसे कि यहाँ पर जो है हम लोगों को उसमें देखने को मिला था गेमिंग टर्बो में, वैसे यहाँ पर floating window कर सकते हैं, screen record, screen short cast कर सकते हैं, प्ले साउंड यहाँ पर देखने को मिलता है स्क्रीन ऑफ का, जो कि काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है। मैं इसको जैसे ही क्लिक करता हूँ फ़ोन लॉक हो जाता है, बट यहाँ पर वीडियो जो है बैकग्राउंड में प्ले हो रहा है।
और इस बार होली हम थोड़ा सा ही करेंगे क्योंकि स्पेशली हम लोग होली जो है इस बार इवेंट में जा रहे हैं होली का।
तो जैसा कि आपने यहाँ पर जो है साउंड सुना, जैसे कि सुन रहे हैं आप साउंड, यहाँ पर जो है मैं अनलॉक कर लेता हूँ तो साउंड यहाँ पर आ रहा है, बट यहाँ पर जो आपका स्क्रीन लॉक है।
इवेंट में जा रहे हैं।
तो बेसिकली आपको समझ आ गया होगा वीडियो टूल बॉक्स क्या है। उसके बाद floating window, जो कि मैंने आपको दिखाया कैसे floating window होता है, और एक बार मैं दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर जैसे कि मैं प्ले स्टोर को ओपन करता हूँ या फिर यहाँ पर जो है प्ले स्टोर को ओपन नहीं करता हूँ, चलो छोड़ो, यहाँ पर floating window का ऑप्शन आ जाता है। रिसेंट टैब को आप जैसे ही टैप कीजिएगा, यहाँ पर टैप कीजिए, floating window आ जाता है, टैप कीजिए। उसके बाद जिस भी एप्लीकेशन को आपको लेना है, फॉर एग्जाम्पल प्ले स्टोर, यहाँ पर देखिए जो है floating window पे आ गया। और भी आप बहुत सारे ऐड कर सकते हैं, जैसे कि floating window पे मैं फ्लिक फिर क्लिक करता हूँ गैलरी, ये देखिए यहाँ पर जो है ऐड हो गया। अगर आपको यहाँ पर जो है इसको स्मॉल करना है, कुछ इस तरह स्मॉल कीजिए, सॉरी यहाँ पर हट गया था ना तो फिर से मैंने स्मॉल कर दिया। ये देखिए यहाँ पर जो है दो दो, तो साइड में ऐसे करके आप छोटा सा कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर बड़ा करना है कुछ इस तरीके से और पूरा बड़ा करना है कुछ इस तरीके से आप करके जो है यहाँ पर floating window का मज़ा उठा सकते हैं। तो काफ़ी बढ़िया फीचर दिया गया है, डेफिनेटली आप यहाँ पर जो है इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लाइट मोड, अगर आपके घर में बुजुर्ग है तो ये काफ़ी ज़्यादा इस्तेमालजनक हो सकता है। यहाँ पर सिंपली टर्न ऑन करना है लाइट मोड को, और जैसे ही टर्न ऑन कीजिएगा ये देखिए सब कुछ आपको बड़ा बड़ा देखने को मिलेगा। अगर मैं सेटिंग्स पे जाता हूँ तो देखिए सब जो है अक्षर बड़े बड़े देखने को मिल रहे हैं। इनफैक्ट अगर मैं फिर से स्पेशल फीचर्स में जाता हूँ तो देखिए कितना बड़ा बड़ा टेक्स्ट देखने को मिल रहा है। तो लाइट मोड बेसिकली आपके घर में अगर बुजुर्ग है जो आंखों से कम देखते हैं उनके लिए ये काफ़ी बढ़िया फीचर है। नेक्स्ट भी बात करें, अगर आप एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हैं तो ये भी आप कर सकते हैं। सिंपली आना है सेटिंग्स पे, उसके बाद आपको यहाँ पर टाइप करना है H I double D हिडन ऐप। जैसे आप हिडन ऐप को सिलेक्ट करते हैं उसके बाद आप यहाँ पर जो एप्लीकेशन को हाइड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैं बैटल ग्राउंड इंडिया को हाइड करना चाहता हूँ, मैंने सिलेक्ट किया, सेटिंग्स पे जाकर यहाँ पर जो है ऐप लॉक लगाना है तो लगा देते हैं यहाँ पर फटाफट से। उसके बाद यहाँ पर साइन इन करना है, नहीं तो यहाँ पर जो है नहीं कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पर जो है नॉट नाउ कर देते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ कैसे आप जो है हिडन ऐप को ओपन कर सकते हैं। जस्ट डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करना है और ये देखिए यहाँ पर आपका जो है हाइडन ऐप आ जाएगा। तो काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर जो है अगर आपको हिडन ऐप नोटिफिकेशन चाहिए तो आप यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी यहाँ से डायरेक्टली आप सेटिंग्स पे जा सकते हैं, एग्जिट होना है एग्जिट कर सकते हैं। इसको अगर आपको हटाना है तो फिर से आपको यहाँ पर जो है आ जाना है सेटिंग्स पे, हिडन ऐप पे आ जाना है। यहाँ पर जो है अपना पासवर्ड दे दीजिएगा और यहाँ से इसको ऑफ कर दीजिएगा और सेटिंग्स पे अगर आप यहाँ पर जो है पासवर्ड वगैरह को भी चेंज कर सकते हैं। जेसस को आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको क्या क्या जेसस करने से यहाँ पर जो है आपको आ जाएगा। नेक्स्ट भी बात करें, अगर आप यहाँ पर जो है फोटोज़ वगैरह को हाइड करना चाहते हैं, वीडियोज़ को हाइड करना चाहते हैं तो वो बड़े आराम से आप कर सकते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा इसके फाइल मैनेजर पे। फाइल मैनेजर पे आने के बाद आपको थ्री लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए आपको प्राइवेट फाइल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। या फिर आप यहाँ पर सिंपल क्या कर सकते हैं, आपको जो है इसको स्वाइप डाउन करना है और ये देखिए यहाँ पर जो है पासवर्ड देने को बोलेगा, तो सेट कर लेते हैं पासवर्ड फटाफट से। ये मैंने जो है पासवर्ड को सेट किया, नेक्स्ट किया। अब यहाँ पर जो है साइन इन करने को बोल रहा है तो मैं नॉट नाउ करूँगा, अभी मैं साइन इन नहीं करूँगा और यहाँ पर डोंट आस्क करके कैंसिल कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर पासवर्ड जैसे ही मैं देता हूँ यहाँ पर देखिए आ जाता है। अब यहाँ पर मैं कोई भी फाइल फोटोज़ को मैं जो है यहाँ पर हाइड कर सकता हूँ। नेक्स्ट भी बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे जैसे शॉर्टकट देखने को मिलते हैं। इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे, स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और यहाँ पर आपको एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आपको जैसे शॉर्टकट देखने को मिलेगा, साथ साथ और भी बहुत सारे फीचर देखने को मिलते हैं। सबसे पहले जैसे शॉर्टकट में जाते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन देखने को मिलता है लॉन्च गूगल असिस्टेंट का। अगर आप पावर बटन को 0.5 सेकंड के लिए होल्ड करके रखिएगा तो यहाँ पर आपका जो गूगल असिस्टेंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर टेक अ स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है, थ्री फिंगर से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, वॉल्यूम डाउन और यहाँ पर जो है पावर बटन दोनों को एक साथ प्रेस करके जो है आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कुछ इस तरीके से, या फिर थ्री फिंगर से यहाँ पर मैं जो दिखाता हूँ, यहाँ पर फिर से बैक करके थ्री फिंगर से ये देखिए, ये दो तरीके से स्क्रॉल भी आप यहाँ पर कर सकते हैं। यही नहीं, अगर आप यहाँ पर जो है स्क्रीनशॉट पे सिलेक्ट कीजिएगा तो आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर जो है ब्रश पेन कर सकते हैं, यहाँ पर जो अपने हिसाब से कितना स्क्वायर आपको रखना है वो कर सकते हैं। साथ साथ आप और भी बहुत कुछ ये देखिए मॉस्क भी कर सकते हैं, कोई चीज़ आपको ढकना है और इरेज करना है तो लास्ट में आपको इरेजर देखने को मिलेगा, आप जो है सब कुछ इरेज भी कर सकते हैं। इवन यही नहीं, आप यहाँ पर जो है टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैं अगर टेक्स्ट ऐड करने की कोशिश करता हूँ तो यहाँ पर जो है टेक्स्ट ऐड हो गया और ये कुछ इस तरह से वाइट है। अभी कलर कलर चेंज कर देंगे तो यहाँ पर जो है टेक्स्ट का भी कलर चेंज किया जा सकता है। तो आप देख लीजिएगा कुछ इस तरीके से आप जो है स्क्रीनशॉट अपने कस्टमाइज कर सकते हैं और किसी और को भेज सकते हैं। उसके बाद हमें देखने को मिल जाता है लॉन्च कैमरा, जहाँ पर basically double press power button करके आप लॉन्च कैमरा कर सकते हैं, या फिर यहाँ पर वॉल्यूम बटन और यहाँ पर जो है स्क्रीन लॉक में आप जो है वॉल्यूम बटन को प्रेस करके जो है ये कर सकते हैं, कैमरा को एनेबल कर सकते हैं। टॉर्च का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डबल प्रेस पावर बटन को आप जो है एनेबल करके टॉर्च कर सकते हैं, तो इसको एनेबल कीजिएगा तो डबल प्रेस पावर बटन करके टॉर्च कर सकते हैं। बटन शॉर्टकट देखने को मिल जाता है। बेसिकली ये जो नेविगेशन बटन है नीचे के, इनके शॉर्टकट के थ्रू आप जो है काफ़ी कुछ एक्टिवेट कर सकते हैं। जैसे कि लॉन्ग प्रेस पे यहाँ पर जो आपका गूगल असिस्टेंट है, जैसे कि मैं प्रेस एंड होल्ड करके रखता हूँ तो देखिए गूगल असिस्टेंट जो एक्टिवेट हो जाता है। उसके बाद यहाँ पर लॉन्ग प्रेस मेनू बटन पे आप अगर यहाँ पर कुछ चाहते हैं, स्क्रीन ऑफ चाहते हैं तो स्क्रीन ऑफ भी आप रख सकते हैं। लॉन्ग प्रेस मेनू बटन आप कीजिएगा तो यहाँ पर जो है आपका स्क्रीन ऑफ हो जाएगा। लॉन्ग प्रेस बैक बटन कीजिएगा तो आप क्या करना चाहते हैं अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हैं। हो power plus home, power plus menu, power plus back menu, ये जो है आप अपने हिसाब से बटन शॉर्टकट को ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिल जाते हैं जिसके आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, उनमें से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है स्क्रीन रिकॉर्ड का, जहाँ पर आप रेजुलेशन सेट कर सकते हैं, वीडियो क्वालिटी यहाँ पर इन्हेंस कर सकते हैं, साउंड यहाँ पर आप माइक देना चाहते हैं, म्यूट करना चाहते हैं, या फिर सिस्टम साउंड, यानी कि आपका जो साउंड है साथ साथ सिस्टम का साउंड दोनों यहाँ पर रहेगा। फिक्स फ्रेम रेट यहाँ पर दिया गया है, आप चाहें तो इसको चेंज कर सकते हैं। फ्रेम रेट को यहाँ पर थर्टी एफ पी एस तक आपको जो है फ्रेम रेट देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर सो, सो टच जैसे अगर आप चाहते हैं तो टच का सिंबल आ जाएगा स्क्रीन रिकॉर्ड में। वन हैंड मोड का ऑप्शन देखने को मिलता है, बेकार है, मैं उतना यूज़ नहीं करता है, आप चाहे तो एनेबल करके यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर कमाल का फीचर देखने को मिलता है क्लियर स्पीकर का। अगर यहाँ पर बाई चांस आपका फ़ोन पानी में गिर जाता है या फिर डस्ट वगैरह आपके स्पीकर पे चल जाता है तो सिंपली यहाँ पर आकर इसको एनेबल कीजिएगा और यहाँ पर जो है कुछ इस तरीके से आपके स्पीकर में 30 सेकेंड तक यहाँ पर जो है आवाज़ होगा, उसके बाद जाके ये बंद होगा। तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर जो है क्लियर स्पीकर दिया गया है, जिससे आपका स्पीकर क्लियर हो जाएगा। एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर जो एक्सेसिबिलिटी मेनू आप यहाँ पर एक्टिवेट कर सकते हैं और एक छोटा सा यहाँ पर बच्चा आ जाता है जिसके थ्रू ये जो मेनू है शॉर्टकट वगैरह ये आप जो है एडजस्ट कर सकते हैं। बेसिकली जो लोग वन हैंड ज़्यादा ऑपरेट करते हैं फ़ोन, उनके लिए ये काफ़ी इस्तेमालजनक है। शॉर्टकट फ्रॉम लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पर आपको जो है मेमोरी एक्सटेंड का ऑप्शन देखने को मिलता है। यहाँ पर चार जी बी का मेमोरी दिया गया है, बट यहाँ पर जो है वन जी बी एक्सटेंड हो जाता है मेमोरी आपका जो इंटरनल मेमोरी है वो ले लेता है और पाँच जी बी का यहाँ पर मेमोरी हो जाता है। नेक्स्ट भी बात करें वह होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन। अगर आप जो है राइट की तरफ स्वाइप कीजिएगा तो देखिए आपको एक पेज देखने को मिलता है जहाँ पर शॉर्टकट देखने को मिल जाता है, रिकमेंडेड देखने को मिल जाता है, न्यूज़ देखने को मिलता है, वेदर रिपोर्ट, स्टेप काउंटिंग, ये सब देखने को मिलता है। अगर आपको ये नहीं चाहिए तो आप इसको सिंपली हटा सकते हैं। साथ साथ और भी बहुत सारे कस्टमाइजेशन कर सकते हैं। आपको जो है डबल फिंगर से कुछ इस तरीके से करना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ ऑप्शन देखने को मिलता है वॉलपेपर का, जहां पर जाकर आप वॉलपेपर वगैरह सेट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए आपको काफ़ी सारे वॉलपेपर्स देखने को मिल जाते हैं। यही नहीं, यहाँ पर आपको जो है थीम भी देखने को मिलता है। जी हाँ, ये आपको रीडायरेक्ट कर देता है थीम एप्लीकेशन में। जैसे आप वॉलपेपर को सिलेक्ट करते हैं, काफ़ी सारे फ्री थीम है जिनको आप जो है सिलेक्ट करके यहाँ पर जो है डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं और वो जो है आपका सेट हो जाएगा। रिंगटोन भी दिया गया है, फ्रंट स्टाइल भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। काफ़ी सारे आपको जो है फ्री फ्रंट स्टाइल देखने को मिल जाते हैं, जिससे आपका जो टेक्स्ट का स्टाइल होता है वो चेंज हो जाएगा। प्रोफाइल में जाएगा तो जो भी वॉलपेपर, स्क्रीनशॉट, थीम वगैरह जो भी आपने डाउनलोड करके रखा होगा वो सब के सब आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पर जो है थीम, वॉलपेपर वगैरह को अपने होम स्क्रीन का कस्टमाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट है विजिट्स। बेसिकली आप जो भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं उनके शॉर्टकट विजिट्स आपको होम स्क्रीन में अगर लेना है तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। जो भी एप्लीकेशन आपने इंस्टॉल करके रखा होगा, फॉर एग्जांपल कैलेंडर, इसको आप प्रेस एंड होल्ड करके यहाँ पर जो है आप कहीं पर भी सेट कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर, और डायरेक्टली यहाँ पर जो है आप कैलेंडर वगैरह देख सकते हैं, या फिर आपको नहीं चाहिए तो नहीं रख सकते हैं। नेक्स्ट है सेटिंग्स। सेटिंग्स का ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर जो है ट्रांसलेशन इफेक्ट, ये देखिए ये जो इफेक्ट है आप इसको चेंज कर सकते हैं और काफ़ी सारे दिए गए हैं, आपको जो भी पसंद है आप उसको यहाँ पर लगा सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है सेट डिफ़ॉल्ट स्क्रीन। यहाँ पर जो है आप डिफ़ॉल्ट स्क्रीन सेट कर सकते हैं। तो आप चाहें तो मतलब आप ये वाला स्क्रीन, ये वाला स्क्रीन, जिस स्क्रीन को आप डिफ़ॉल्ट स्क्रीन सेट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। यही नहीं, आपको किसी भी एप्लीकेशन को हटाना है, जस्ट यहाँ पर टिक कीजिए, ये देखिए। उसके बाद डायरेक्टली आप इनको जो है कहीं पर भी मूव कर सकते हैं, फोल्डर बना सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर अनइंस्टॉल कर सकते हैं एक साथ सेलेक्ट करके। तो ये भी आपको फीचर देखने को मिलता है। नेक्स्ट है होम स्क्रीन लेआउट। कुछ इस तरीके से फोर आपका ऐप देखने को मिलेगा, इस तरीके से फाइव, आप चाहे तो फाइव और सिक्स कर सकते हैं। उसके बाद फील सेल्स अनइंस्टॉल ऐप, तो बेसिकली आप जो यहाँ पर जो भी अनइंस्टॉल ऐप आपका होगा यहाँ से तो वो गायब हो जाएगा, तो आप इसको एनेबल करके रखिएगा तो वो जो है डायरेक्टली फील हो जाएगा। लॉक होम स्क्रीन लेआउट, जैसे ही मैं इसको एनेबल करता हूँ यहाँ पर देखिए आपको जो है वो टिक मार्क वाला जो है ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा, आप किसी को कहीं पर भी मूव नहीं कर पाएगा क्योंकि यहाँ पर जो आपका होम स्क्रीन लॉक हो गया है। उसके बाद मोर के ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर जो है डिफ़ॉल्ट लॉन्चर, यहाँ पर आप लॉन्चर वगैरह जो है ऐड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यहाँ पर लाइट मोड भी दिया गया है जो कि मैंने आपको दिखाया था। होम स्क्रीन लेआउट, यहाँ पर जो आपको एंड्रॉयड चाहिए तो ठीक है, नहीं चाहिए क्लासिक तो आप यहाँ पर क्लासिक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जो भी आपको पसंद हो आप उस हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मुझे एंड्रॉयड जो है पसंद हो है। उसके बाद जैसे कि मैंने दिखाया साइड से स्वाइप करते ही एक स्क्रीन आ जाता है, तो ये रहा वो स्क्रीन, आप यहाँ पर नन कर दीजिए।
वो स्क्रीन जो है आपका यहाँ से गायब हो जाएगा। तो ये देखिए यहाँ पर जो है गायब हो गया है वो स्क्रीन। उसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिलता है नेविगेशन बटन। यहाँ पर जो नेविगेशन बटन देखने को मिलता है, आप यहाँ पर जो इसको मिरर कर सकते हैं लेफ्ट राइट, या फिर आप यहाँ पर जेस्चर्स को सिलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ पर जेस्चर्स का मज़ा उठा सकते हैं। अगर यहाँ पर जो है कैसे क्या करना है, यहाँ पर ऑटोमेटिकली आपको ट्यूटोरियल दे देता है, तो आप यहाँ पर ट्यूटोरियल भी ले सकते हैं। बटन शॉर्टकट वगैरह दिया गया है जो कि मैंने आपको पहले ही दिखा दिया था। बाकी ऑटोमेटिकली जो है नेविगेशन बटन को एनेबल डिसेबल आप जो जिस भी एप्लीकेशन में करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ पर जो है अपने हिसाब से सिलेक्ट कर पाइएगा। उसका ये सब मैंने दिखाई दिया था। आइकॉन साइज़ आप यहाँ पर जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से, जितना बड़ा करना है। ये देखिए अपने हिसाब से आप जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं। और साथ साथ होम स्क्रीन लेआउट ये भी मैंने दिखा दिया था। और ग्लोबल यहाँ पर जो है आइकॉन एनिमेशन वगैरह एनिमेशन जो है यहाँ पर कम हो जाता है। बाकी यहाँ पर जो है आपको जो रिसेंट टैब में आपको यहाँ पर ये देखने को मिलता है, ये देखिए इस तरीके से। तो आप यहाँ पर हॉरिजॉन्टल सेलेक्ट कर सकते हैं और हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, या फिर आप यहाँ पर ये, ये वाला सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अपने हिसाब से हॉरिजॉन्टल वर्टिकल करना है वो आप सेलेक्ट कर पाइएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्लो सो मेमोरी स्टेटस। ये काफ़ी इस्तेमाल जनक है। इसको एनेबल करते ही आपको यहाँ पर जो है रैम मेमोरी शो होने लगेगा। चार जी बी में से आपका कितना अवेलेबल है वो आपको शो होने लगेगा, जैसे कि देख पा रहे होंगे। और मैं इसको जैसे ही डिसेबल करता हूँ, अब देखिए यहाँ पर जो है रैम मेमोरी शो नहीं हो रहा है। तो अगर आपको यहाँ पर रैम मेमोरी शो करवाना है तो आप यहाँ पर जो है शो मेमोरी स्टेटस को एनेबल कर सकते हैं। नेक्स्ट भी बात करें तो बेसिकली हमें जो है इस फोन में एम आई यू आई थर्टीन देखने को मिलता है, जिस वजह से अगर आप इसके नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करते हैं तो आपको अलग से नोटिफिकेशन शॉर्टकट देखने को मिलता है और अलग से आपको जो है नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलता है। तो अगर आपको पुराना वाला चाहिए तो आप यहाँ पर जो है पुराने वाले को भी एक्टिवेट कर सकते हैं। सेटिंग्स पर आएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर आ जाता है नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर पे। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल सेंटर का ऑप्शन देखने को मिलता है, जहाँ पर आप जो ओल्ड वाले को सिलेक्ट कीजिएगा तो देखिए आपका ओल्ड वाला हाजिर है। अब यहाँ पर जो है आप देखिए एक ही जगह पर आपको नोटिफिकेशन शॉर्टकट और साथ साथ आपको जो है नोटिफिकेशन पैनल देखने को मिलेगा। बट न्यू वाला ज़्यादा कूल लगता है यहाँ पर कुछ इस तरीके से। तो आपको जो पसंद है आप उसको यहाँ पर जो अप्लाई कर सकते हैं। यही नहीं, आप यहाँ पर जो एडिट पे क्लिक करके आप जो है और भी शॉर्टकट वगैरह को ऐड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर जो है काफ़ी सारे शॉर्टकट है, फोकस है और बाकी जो जो एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करते रहिएगा वैसे वैसे शॉर्टकट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर खुद ही देख पा रहे होंगे स्क्रीन रिकॉर्ड वगैरह है, यहाँ पर जो है आपको कास्टिंग वगैरह ये सब देखने को मिलता है। और भी ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं। और यही नहीं, आपको यहाँ पर जो है लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है। लॉक स्क्रीन में आपको यहाँ पर जो है क्या क्या आपको नोटिफिकेशन चाहिए वो देख सकते हैं। फ्लोटिंग नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर जो है जो जो एप्लीकेशन में फ्लोटिंग नोटिफिकेशन जो है सपोर्ट नहीं करता है आप यहाँ पर जो है उसको अलाउ कर सकते हैं। बैजेस वगैरह है साथ साथ ऐप नोटिफिकेशन वगैरह है, यहाँ से अलाउ वगैरह कर सकते हैं। नोटिफिकेशन शेड वगैरह दिया गया है, आपको एम आई यू आई चाहिए या फिर एंड्रॉयड वाला चाहिए। एंड्रॉयड वाला नॉर्मल आता है, एम आई यू वाला तो थोड़ा सा जो है कस्टमाइज आता है, तो एंड्रॉयड वाला सही रहता है। जैसे कि एंड्रॉयड ट्वेल्व इलेवन का काफ़ी अभी सही कर दिया गया है। और साथ साथ यहाँ पर स्मार्ट होम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और आइटम शो लॉक स्क्रीन, तो लॉक स्क्रीन में आप यहाँ पर जो है क्या क्या आइटम शो करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर फ़ोन लॉक है, यहाँ पर देखिए नोटिफिकेशन पैनल नीचे हो रहा है, नोटिफिकेशन पैनल और साथ साथ यहाँ पर जो नोटिफिकेशन शॉर्टकट पैनल भी नीचे हो रहा है। तो इन दोनों को डिसेबल कर देते हैं। अब यहाँ पर देखिए नीचे नहीं हो रहा है, ये देख पा रहे होंगे, अब जो है नीचे नहीं हो रहा है। तो आप यहाँ से जो है इन दोनों को डिसेबल लॉक स्क्रीन में करके रखिएगा, जिससे आपका फ़ोन जो है अगर कोई चोरी भी कर लेता है तो इंटरनेट ऑफ नहीं कर पाएगा, जिससे आप अपने फ़ोन को ट्रैक कर पाइएगा। स्टेटस बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है ये जो स्टेटस बार है यहाँ पर कस्टमाइज कर सकते हैं। कनेक्शन स्पीड नहीं शो कर रहा है तो यहाँ से आप जो है एनेबल कर सकते हैं कनेक्शन स्पीड को। साथ साथ यहाँ पर जो है कैरियर नेम को एडिट कर सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है सिम वन सिम टू जो भी नाम रखना है आप रख सकते हैं। बैटरी इंडिकेटर को आपको अंदर दिखाना है बाहर दिखाना है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। हाइड नॉच करना है, नॉच अगर आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पर हाइड भी कर सकते हैं, ये देख पा रहे होंगे। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर काफ़ी सारे फीचर हैं, इसके लिए आपको आना पड़ेगा सेटिंग्स पे और यहाँ पर देखिए काफ़ी सारा ऑप्शन है, सभी ऑप्शन में आपको कुछ ना कुछ फीचर देखने को मिलता है। अबाउट फोन में आएगा तो यहाँ पर जो भी अपडेट आएगा आपको यहाँ पर शो हो जाएगा, यहाँ पर आप अपडेट चेक कर सकते हैं, काफ़ी लोगों को पता नहीं रहता है। स्टोरेज पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर देखिए आपको जो है स्टोरेज भी दिखा देता है कि कितना आपका क्या क्या जगह पर कहाँ कहाँ यूज़ हुआ है। और फ्री करना चाहते हैं तो फ्री भी कर सकते हैं, डीप क्लीन भी यहाँ से डायरेक्टली कर सकते हैं। डिवाइस नेम देखने को मिल जाता है, एम आई यू आई वर्जन, साथ साथ यहाँ पर जो है आपको फैक्ट्री डेटा रीसेट वगैरह, बैकअप रिस्टोर वगैरह यहीं से ही आप कर सकते हैं। नेक्स्ट है सिस्टम ऐप अपडेट, जो भी सिस्टम में एप्लीकेशन वगैरह का अपडेट होंगे वो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। सिक्योरिटी स्टेटस वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, जैसे कि गूगल प्ले प्रोटेक्शन वगैरह आप यहाँ से जो है डायरेक्टली स्कैन करके अपडेट कर सकते हैं। और ये जो है अपडेट आपको हमेशा करते रहना है, सिक्योरिटी अपडेट वगैरह ये देखने को मिल जाता है। सिम कार्ड मोबाइल नेटवर्क यहाँ पर आप जो है अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं, मतलब रोमिंग को ऑफ करना है, डेटा को ऑफ करना है, किसका डेटा ऑन करना है, ये सब। वाईफाई वगैरह यहाँ से जो आप वाईफाई वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। इवन यही नहीं, यहाँ पर देखिए आपको वाईफाई के सारे स्टेटस देखने को मिल जाते हैं, कौन सा आईपी एड्रेस है, यहाँ पर जो है क्या है, सिक्योरिटी क्या है, राउटर नेम, यहाँ पर आपको और भी बहुत सारे जानकारी वगैरह देखने को मिल जाता है। और डायरेक्टली आप इस पर क्लिक करके ये जो स्कैन है ना, इसको आप स्कैन कर सकते हैं और डायरेक्टली आप अपने फ्रेंड वगैरह को शेयर कर सकते हैं बिना पासवर्ड बताए। उसके बाद हमें यहाँ पर दूसरा ऑप्शन भी देखने, मतलब दूसरा वाईफाई जो मेरा कनेक्टेड है, ब्लूटूथ ऑन ऑफ कर सकते हैं, कनेक्शन शेयर वगैरह कास्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जो है प्रिंटिंग वगैरह का देखने को मिल जाता है, वायरलेस डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, डायरेक्टली आप वायरलेस डिस्प्ले वगैरह अपने टीवी में कन्वर्ट कर सकते हैं। Android Auto, near by share, Chromebook, ये सब फीचर आपको यहाँ पर कनेक्शन में देखने को मिल जाता है। लॉक स्क्रीन देखने को मिल जाता है, जहाँ पर बेसिकली आपको जो है स्लिप का फीचर देखने को मिलता है, जहाँ पर आप नेवर स्लिप, मैं यहाँ पर जो है नेवर स्लिप करके रखा हूँ क्योंकि आपको वीडियो दिखाना है। राइज टू वेकअप का ऑप्शन देखने को मिलता है, बेसिकली आपका फ़ोन लॉक है कुछ इस तरीके से रखा हुआ है और आप सिंपली फ़ोन को उठाते हैं तो ये देखिए यहाँ पर जो है फ़ोन वेकअप हो जाएगा और उसके बाद आप यहाँ पर जो है फ़ोन को अनलॉक कर सकते हैं। तो राइज टू वेकअप ऐसे काम करता है। उसके बाद यहाँ पर डबल टैप टू वेकअप का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पर डबल टैप कीजिए और ये देखिए आपका स्क्रीन वेकअप हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पर जो है अनलॉक वगैरह कर सकते हैं। उसके बाद वे when lock screen for notification, तो यहाँ पर जो है नोटिफिकेशन वगैरह लॉक स्क्रीन में आएगा तो आप यहाँ पर जो है वेक हो जाएगा। जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा मतलब लाइट ऑन हो जाएगा, तो आप इसको डिसेबल कीजिए, जिससे यहाँ पर क्या आपका ज़्यादा बैटरी वगैरह बचेगा उसके, क्योंकि आवाज़ तो आता ही है जनरली, स्क्रीन ऑन करके क्या फ़ायदा। लॉक स्क्रीन क्लॉक फॉर्मेट देखने को मिल जाता है, जहाँ पर आप जो है यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। काफ़ी सारे क्लॉक फॉर्मेट दिए गए हैं। और यही नहीं, आपको यहाँ पर जो है अपना जो है स्क्रीन ओनर इंफॉर्मेशन भी आप यहाँ पर जो है लगा सकते हैं। लॉक स्क्रीन में जो है अपना खुद का इंफॉर्मेशन भी डाल सकते हैं। बाकी यहाँ पर डिस्प्ले चार्जिंग एनिमेशन वगैरह, launching camera, pocket mode, pocket mode काफ़ी बढ़िया है। फॉर एग्जांपल आपका फ़ोन अगर पॉकेट में, ये देखिए यहाँ पर पॉकेट में, मैं यहाँ पर जो है अगर फ़ोन को ओपन भी कर लेता हूँ, ये देखिए देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है क्या ऑप्शन आ रहा है, don't cover the earphone area. तो बेसिकली कवर हो जाएगा, मतलब पॉकेट में रहता है ना, तो अनवांटेड टच वगैरह से बचाएगा। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है वह है डिस्प्ले का। डिस्प्ले आएगा तो यहाँ पर डार्क मोड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर शेड्यूल आप लगा सकते हैं और मोड डार्क मोड ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर ऑटोमेटिकली ये भी आपको सिस्टम देखने को मिल जाता है। ब्राइटनेस लेवल यहाँ पर जो आप कंट्रोल कर सकते हैं, ऑटो ब्राइटनेस डिसेबल एनेबल, यहाँ पर सनलाइट मोड देखने को मिल जाता है, इसको भी आप एनेबल कर सकते हैं जिससे ब्राइट थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। रीडिंग मोड देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपका स्क्रीन जो है ब्राउनिश हो जाता है। काफ़ी सारे वेबसाइट जो है यहाँ पर डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करते हैं। आप अगर वेबसाइट में रीड वगैरह करते हैं तो इससे आपके आंखों को जलन या फिर चुभन नहीं होगा और आप बड़ी आराम से जो अंधेरे में रीड कर पाइएगा। शेड्यूल भी आप चाहे तो लगा सकते हैं। कलर यहाँ पर जो है आप वाइब्रेंट रखना चाहते हैं, सैचुरेट रखना चाहते हैं, स्टैंडर्ड रखना चाहते हैं, ये आप जो अपने हिसाब से कर सकते हैं। फ्रंट साइज़ को आप स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं, यहाँ पर साइज़ को चेंज करना चाहते हैं, वो आप कर सकते हैं। प्लस यहाँ पर वी आर का देखने को मिल जाता है, ऑटो रोटेट स्क्रीन का देखने को मिल जाता है, तो ये आपको यहाँ पर डिस्प्ले में देखने को मिलता है। साउंड एंड वाइब्रेशन में जहाँ पर आप साउंड एंड वाइब्रेशन से रिलेटेड कस्टमाइज वगैरह यहाँ पर कर सकते हैं। डू नॉट डिस्टर्ब मेरा फेवरेट ऑप्शन है। बेसिकली ये ऑटोमेटिकली जो है आपका शेड्यूल वगैरह आप यहाँ पर जो है टर्न ऑन कर सकते हैं डू नॉट डिस्टर्ब में। साथ साथ कौन कौन से कॉल को आपको यहाँ पर जो है अलाउ देना है वो आप यहाँ पर जो है कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। काफ़ी अच्छा है डू नॉट डिस्टर्ब. मैं बेसिकली इसका ज़्यादा इस्तेमाल करता हूँ। रात वगैरह को जो है मैं फ़ोन को साइलेंट कर देता हूँ, बट काफ़ी सारे जो है रिलेटिव के कॉल इमरजेंसी में रात में आ जाते हैं तो मैं उनका अलाउ देकर रखता हूँ, जिससे जो है अनवांटेड कॉल मुझे डिस्टर्ब नहीं करते हैं, बट मेरे जो है पर्सनल कॉल वगैरह मेरे को आते हैं, सुनाई देते हैं, वो साइलेंट नहीं होता है। तो ये काफ़ी बढ़िया ऑप्शन देखने को मिलता है। नोट्स एंड कंट्रोल सेंटर, इसके बारे में मैंने बता ही दिया था, होम स्क्रीन के बारे में बता ही दिया था, वॉलपेपर थीम्स ये भी मैंने बता दिया था। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में आता है, जहाँ पर आप जो है पासवर्ड एंड सिक्योरिटी से रिलेटेड जो है अपने कारबार कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आप पासवर्ड स्क्रीन लॉक कर सकते हैं, फिंगरप्रिंट लॉक कर सकते हैं। फेस अनलॉक में आइएगा तो जब पहली बार आप बूट कीजिएगा ना तो फेस यहाँ पर आप डायरेक्ट दीजिएगा तो ये डायरेक्ट ओपन नहीं होता है, तो आपको जो इसको डिसेबल कर देना है, stay on lock screen after locking, इसको डिसेबल कर देना है। जैसे कि देख पा रहे हैं डिसेबल है, तो उसके बाद डायरेक्टली आपका फेस अनलॉक यहाँ पर हो जाएगा। बाकी यहाँ पर प्राइवेसी ये सब आपको देखने को मिलता है। प्राइवेसी प्रोटेक्शन बैटरी में आते हैं तो यहाँ पर battery saver, ultra battery saver का ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको इनेबल कीजिएगा तो यहाँ पर क्या होता है ना, आपका फ़ोन में सिर्फ टेन परसेंट बैटरी और कहीं जंगल एरिया में है और आपको यहाँ पर जो है क्या करना है, आपके फ़ोन के बैटरी को ज़्यादा चलाना है, तो आप इसको इनेबल कर सकते हैं, जिससे आपका phone black and white phone की तरह बिहेव करने लगता है। यहाँ पर सिर्फ कॉल मैसेज कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। आप चाहे तो और भी ऐड कर सकते हैं, जिससे आपका जो है टाइमिंग थोड़ा बढ़ जाता है। मतलब यहाँ पर जो है आपका टाइमिंग काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। एग्जिट करने के लिए यहाँ पर एग्जिट के लिए और यहाँ पर जो है आपका एग्जिट हो जाएगा। तो ये भी काफ़ी बढ़िया ऑप्शन दिया गया, आप चाहें तो इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद ऐप्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जो है आपको ऐप लॉक देखने को मिलता है, सिस्टम ऐप सेटिंग्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जिस भी एप्लीकेशन का आप यहाँ पर जो है सेटिंग्स अपने हिसाब से करना चाहते हैं उसको आप सिलेक्ट करके यहाँ पर जो है आपको सारे एप्लीकेशन के सेटिंग्स देखने को मिल जाते हैं। कैमरा सेटिंग्स भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। तो यहाँ से आप जाकर सिस्टम ऐप सेटिंग्स का सेटिंग्स देख सकते हैं। मैनेज ऐप, मैनेज ऐप में क्लिक करके आप किसी भी एप्लीकेशन का क्लियर कैसे क्लियर डेटा कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए क्लियर कैसे क्लियर डेटा फॉर्मेट ये सब अनइंस्टॉल वगैरह ये भी आप यहाँ पर कर पाइएगा। उसके बाद यहाँ पर जो है मैनेज होम स्क्रीन शॉर्टकट, तो यहाँ पर होम स्क्रीन शॉर्टकट आप मैनेज कर सकते हैं यहाँ से परमिशन वगैरह। ऐप लॉक की बात करें तो यहाँ पर टर्न ऑन करना है, पासवर्ड देना है और यहाँ पर जो है नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है साइन इन करने को बोलेगा एम आई अकाउंट में, आप चाहें तो कर भी सकते हैं या फिर स्किप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है स्किप करूँगा, नॉट नाउ. और जिस भी एप्लीकेशन का आपको लॉक करना है उसको आप सिलेक्ट कर लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं यूट्यूब को ही सिलेक्ट करता हूँ, यूज़ ऐप लॉक, यहाँ पर जो आपको फिंगरप्रिंट देना है तो येस मुझे फिंगरप्रिंट देना है। तो मैंने यहाँ पर जो है ऐप लॉक तो कर लिया, बट अगर मैं यहाँ पर जो है यूट्यूब को ओपन करता हूँ, फॉर एग्जांपल यूट्यूब को ओपन किया, डोंट आस्क कैंसिल, ये मैंने जो है टच किया, मिनिमाइज़ किया, फिर से यूट्यूब को ओपन करने जाता हूँ तो देखिए यहाँ पर जो ओपन रहता है यूट्यूब। तो अगर मिनिमाइज़ मैं कर दूँ और उसके बाद यहाँ पर जो ओपन आ रहा है, इसके लिए आपको क्या करना है, सेटिंग्स पाना है ऐप लॉक के, उसके बाद यहाँ पर लॉक स्क्रीन सेटिंग्स और यहाँ पर देखिए when device is locked और आफ्टर एक्सटेंडिंग ऐप, इसको सिलेक्ट कर लेना है। जैसे आप इसको सिलेक्ट कीजिएगा उसके बाद यहाँ पर मैं जैसे यूट्यूब पे आता हूँ, ये देखिए मिनिमाइज यूट्यूब खोला, ये देखिए हर बार आपको यहाँ पर जो है पासवर्ड देना पड़ेगा। तो ये वाला सिस्टम जो है काफ़ी बढ़िया है, क्योंकि जो है मिनिमाइज़ करते ही जो है आप किसी को फ़ोन दीजिएगा और यहाँ पर जो है बाकी आप सारे सेटिंग्स वगैरह देख सकते हैं, आपको यहाँ पर क्या क्या यूज़ करना है। अगर आपका ऐप लॉक को हटाना है तो सिंपली डिसेबल कीजिए और ऐप लॉक डिसेबल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स का जो कि मैंने बता दिया था, डिजिटल एंड वेलबींग कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आएगा शो योर डेटा पे क्लिक कीजिएगा तो सारा दिन आपने क्या क्या इस्तेमाल किया वो सारे डेटा शो हो जाते हैं। साथ साथ आप यहाँ पर डैशबोर्ड पे आ जाइएगा तो जो भी एप्लीकेशन में आप टाइमर लगाना चाहते हैं टाइमर लगा सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक एप्लीकेशन जो कि गेम एप्लीकेशन है ज़्यादा यूज़ करें तो यहाँ पर टाइमर लगा दीजिए, ये आपको रिमाइंड कर देगा कि आपको इतना देर तक ही गेम खेलना है। गेम खेल रहे हैं भूल गए तो यहाँ पर रिमाइंड कर देगा कि आपका जो काफ़ी ज़्यादा टाइम हो गया। डिलीट करने के लिए क्लिक कीजिए और डिलीट कर सकते हैं। फोकस मोड देखने को मिल जाता है। बेसिकली एप्लीकेशन को आप सिलेक्ट कीजिएगा, जिन जिन एप्लीकेशन को टर्न ऑन कीजिएगा वो सारे एप्लीकेशन जो ब्लैक एंड वाइट हो जाते हैं। इससे क्या होता है ना, आप उन एप्लीकेशन को यूज़ नहीं कर पाएगा। जब भी आप कोई काम कीजिएगा तो ये वाला जो है मेथड कर लीजिएगा, जिससे आपका क्या होगा ना, आप जो इजीली आराम से काम भी कर पाएगा और यहाँ पर ये सारे एप्लीकेशन आपको नोटिफिकेशन वगैरह देगा, डिस्टर्ब नहीं करेगा, आपको फ़ोन भी साइलेंट नहीं करना पड़ेगा। और इवन नोटिफिकेशन पैनल पे भी आपको जो है फोकस मोड का शॉर्टकट देखने को मिल जाएगा, जिसको आप ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन देखने को मिल जाता है स्पेशल फीचर्स, जिसके बारे में मैंने पहले ही बता दिया था। एम आई अकाउंट देखने को मिल जाता है, गूगल और अकाउंट प्राइवेसी, ये सब जो है आपका नॉर्मल है सेटिंग्स में। इस फोन में जो आप डायरेक्ट वीडियो कॉल भी कर सकते हैं, आपको कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिलता है, बट वो गूगल कॉल रिकॉर्डिंग है जहां पर ये जो है ईमानदार बनता है और सामने वाले को बता देता है जो कॉल रिकॉर्ड हो रहा है। इवन यही नहीं, आप डायलर पे आकर यहाँ पर जो है थ्री डॉट पे क्लिक कीजिएगा, सेटिंग्स पे जाइएगा तो यहाँ पर सबसे नीचे आपको फ्लिप टू म्यूट का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर इसको एनेबल कर सकते हैं, जिससे आपका कॉल वगैरह आएगा, आप सिंपली जो है फोन को फ्लिप करके जो है म्यूट कर पाइएगा। सो फ्रेंड्स, आई होप आप सभी को Redmi 10 का फीचर वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज फ्रेंड वीडियो को लाइक कर दिएगा, साथ साथ चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दिया, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो का आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए, क्योंकि मैं इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियोस लाने की कोशिश करता रहता हूँ। और इस फोन से रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेरी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि मैं इस फोन से रिगार्डिंग और भी बहुत सारे वीडियोस लाऊंगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके साथ अगली वीडियो में एक नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technical के साथ।